नमस्कार दोस्तों तो इस video में आप लोग देखने वाले हैं advance daily use English sentences, वो भी एक Story के माध्यम से, जिसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा एडवांस स्ट्रक्चर और साथ ही साथ आपकी वोकाबुलरी भी मजबूत होगी। तो इस Story को बनाने में मैंने काफ़ी ज़्यादा एडवांस स्ट्रक्चर का यूज़ किया है, जो कि आप डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं, किसी को भी अपनी Story इंग्लिश में बता सकते हैं। और ये जो आपको Story दिख रही है, आप लोग स्क्रीनशॉट चाहे तो ले सकते हैं। तो इस Story को पूरा देखने के बाद एक एक Hindi सेंटेंस को जो इस Story में है आप लोग आसानी से बना पाएंगे और इनके जैसे कई अलग sentences बना पाएंगे, क्योंकि आपको स्ट्रक्चर का ज्ञान मिलने वाला है। तो आइए इस video को शुरू कर देते हैं। मैं हूं अनिल कुमार और आप लोग देख रहे हैं daily english for all। तो अब मैं इस Story को ब्रेक डाउन करता हूं, मतलब एक एक सेंटेंस को अलग अलग करता हूं और आपको बताता हूं कि किस प्रकार से sentences बनाए गए हैं। देखिए, पहला सेंटेंस है, ये घटना उस समय की है जब मेरे गांव में कहा जाता था कि रात को नदी के पुल पर नहीं जाना चाहिए। तो इंग्लिश सेंटेंस है, दिस इंसिडेंट मतलब कि ये घटना, dates back to a time उस समय की है, व्हेन जब, it was said in my village मेरे गांव में कहा जाता था, दैट कि one should not go to the river bridge at night रात को नदी के पुल पर नहीं जाना चाहिए। ये वन किसी की ओर इशारा कर रहा, मतलब कि किसी को रात को नदी के पुल पर नहीं जाना चाहिए, ऐसा मेरे गांव में कहा जाता था। तो it was said मतलब कि कहा जाता था। अगर आप इसे प्रेजेंट में कहें तो it is said कहा जाता है, कहा जाता है वहां बहुत भीड़ होती है। अगर हम ये कहें, आप dates back to a time की जगह हैपेंड एट अ टाइम भी यूज कर सकते हैं। This incident happened at a time मतलब ये घटना उस समय घटित हुई। तो पहला सेंटेंस आपको समझ में आया। अब देखिए, मेरे मन में हमेशा एक सवाल रहता था, अगर कोई रात में वहां जाने की कोशिश करे तो क्या होगा। I always had a question in my mind. मेरे मन में हमेशा एक सवाल रहता था, व्हाट इफ, क्या हो अगर, व्हाट इफ का मतलब क्या है, क्या हो अगर someone tries to go there at night, कोई वहां रात को जाए तो क्या होगा, ऐसा सेंस है। तो व्हाट इफ से इस प्रकार के sentences बनाए जाते हैं, क्या होगा अगर, क्या हो अगर। अब देखिए थर्ड सेंटेंस है, एक दिन मैंने अपने दो दोस्तों से ये देखने की शर्त लगाई कि क्या वे उस पुल पर मेरे साथ रह सकते हैं। वन डे मतलब एक दिन, I made a bet मैंने शर्त लगाई, विद माय टू फ्रेंड्स अपने दो दोस्तों के साथ, टू सी देखने के लिए, इफ कि क्या they could stay with me on that bridge, क्या वे मेरे साथ उस ब्रिज पर रह सकते हैं। अब देखिए फोर्थ सेंटेंस, मेरे दोस्त झंगिया ने कहा, रात को वहाँ रुकना उचित नहीं है, मतलब ठीक नहीं है। My friend Jhangiya said it is not advisable to stay there at night, मतलब कि रात को वहाँ रुकना उचित नहीं है। तो यहाँ पर देखिए जो एडवाइजेबल है ये एक एडजेक्टिव है और इसके साथ ज़्यादातर टू का यूज होता है, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, जिसका मतलब होता है उचित या सलाह योग्य। तो यहाँ पर क्या है, नॉट एडवाइजेबल, मतलब कि उचित नहीं या सलाह योग्य नहीं है वहाँ रुकना, to stay there at night, रात में। अब देखिए पांचवा सेंटेंस है, मैंने पूछा क्यों, उन्होंने कहा मुझे नहीं पता, लेकिन हमारे गांव के बुजुर्ग ऐसा कहते हैं। तो इंग्लिश है आई आस्क्ड, मैंने पूछा, वाई क्यों, ही सेड उसने कहा, ये उसने है, ओके, ही सेड उसने कहा, I don't know मैं नहीं जानता या मुझे नहीं पता, बट लेकिन the elders in our village say so, हमारे गांव के एल्डर्स बड़े ऐसा कहते हैं या बुजुर्ग ऐसा कहते हैं। ये सो का मतलब है ऐसा, ओके, से सो ऐसा कहते हैं। मैंने कहा बिल्कुल यही तो हमें पता लगाना है। I said मैंने कहा, that's exactly what we need to find out, यही तो, ये यही तो के लिए आप डेट्स व्हाट का यूज कर सकते हैं, डेट्स प्लस व्हाट। आप चाहे तो इसे हटा दे, सिर्फ ये बोले that's what we need to find out, यही तो हमें पता लगाना है। और यहाँ पर ये जो बिल्कुल है ये एग्जैक्टली सेंस दे रहा है, ओके, आप इसे भी लगा सकते हैं, that's exactly what we need to find out. Find out मतलब पता लगाना। जैसे तैसे कुछ देर समझाने के बाद, जैसे तैसे या फिर कुछ देर समझाने के बाद मैंने अपने दोस्तों को अपने साथ आने के लिए मना लिया। समहाउ, समहाउ मतलब होता है जैसे तैसे, या आप यूज कर सकते हैं after some persuasion I convince my friends to join me. कुछ देर समझाने के बाद या समझाने बुझाने के बाद I convinced my friends to join me, मेरे साथ आने के लिए मैंने उन्हें कन्विंस कर लिया, मतलब कि मना लिया। परजुएशन मतलब होता है समझाने बुझाने की क्रिया, और ये एक नाउन है, मतलब संज्ञा है। अब देखिए आठवां सेंटेंस है, हमने रात में खेतों में गश्त करने की कहानी गढ़ी, मतलब कि बहाना बनाया एक, और अंधेरा होने के बाद चुपचाप अपने घरों से बाहर निकल गए। We concocted a story about patrolling the fields at night, मतलब हमने रात में गश्त करने का, मतलब कि पहरा देने के लिए एक कहानी गढ़ी। And sneaked out of our houses after dark, और अंधेरा होने के बाद चुपचाप अपने घरों से बाहर निकल गए। स्नीक्ड मतलब चुपचाप आना जाना इसे कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो कठिन शब्द है कंकॉक्ट, मतलब कि ये एक वर्ब है, क्रिया है, इसका मतलब होता है बहाना बनाने के लिए।
कुछ गढ़ना, किसी चीज़ को गढ़ना, कोई कहानी बना देना, ठीक है। और इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म है कंकॉक्टेड। इसी प्रकार से पेट्रोल, ये भी वर्ब है जिसका मतलब होता है गश्त लगाना या पहरा देना। इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म है पेट्रोल्ड। स्नीक, स्नीक मतलब होता है आंख बचाकर या चुपके से आना जाना। इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म है स्नीक्ड। अब देखिए नौवां सेंटेंस है, जैसे ही हम पुल के पास पहुंचे मेरे दोस्त गडरिया ने डर व्यक्त किया। As we approach the bridge my friend Gadariya expressed fear. ये तो आप लोगों को पता होगा, बहुत ही सिंपल सेंटेंस है। अप्रोच मतलब पहुंचना कहीं पर और एक्सप्रेस्ड मतलब होता है कुछ व्यक्त करना। अब देखिए दसवां सेंटेंस है, मैंने उससे पूछा तुम किस बात से डरते हो, यहाँ कुछ भी नहीं है। आई आस्क्ड हिम, मैंने उससे पूछा, what are you afraid of, तुम किस चीज से डर रहे हो, मतलब कि क्या है डरने वाला यहाँ। देयर इज नथिंग हेयर, यहाँ देयर इज है ये, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म है। देयर इज नथिंग हेयर, यहाँ कुछ भी नहीं है। ग्यारहवां सेंटेंस है, उसके बाद मैं पुल पर गया और अपने दो दोस्तों को भी पुल पर आने के लिए कहा। आफ्टर डैट, उसके बाद, I climbed on to the bridge, मैं पुल पर चढ़ गया, एंड और invited my two friends to join me, मैंने दोनों दोस्तों को आमंत्रित किया। ये इनवाइटेड आस्क की जगह यूज हुआ है, आस्क्ड यहाँ पर कह सकते थे, ठीक है, इनवाइट की जगह। मैंने दो दोस्तों को कहा या इनवाइट किया कि मेरे को ज्वाइन करो, मेरे साथ आ जाओ, तुम भी पुल पर अब, ये सेंस है। तो यहाँ पर क्लाइम्ड का यूज किया है, तो बहुत से व्यूवर्स यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं। देखिए क्लाइंब एक वर्ब है जो आप लोग जानते हैं, ये सेकंड और थर्ड फॉर्म है क्लाइंब की, ओके। लेकिन क्लाइंब मतलब होता है चढ़ना किसी पेड़ पर, पहाड़ पर, ये सबको पता होता है। लेकिन ये भी पता होना चाहिए कि किसी पुल या किसी गाड़ी में चढ़ने के लिए भी हम क्लाइंब का यूज करते हैं। और क्लाइंब के साथ आपने देखा होगा क्लाइंब इनटू और क्लाइंब ऑन टू का भी यूज होता है। तो कब इनटू का यूज होगा, कब ऑन टू का यूज होगा, देखिए एग्जाम्पल से, she climb into the car, वो कार में चढ़ गई, तो भी हम क्लाइंब का यूज कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए क्लाइंब इनटू द कार, वो कार में चढ़ गई। और देखिए क्लाइंब ऑन टू का यूज कब करेंगे, he climbed on to the bridge, वो पुल पर चढ़ गया। If you are referring to getting inside something, मतलब कि आप किसी चीज के अंदर जाने की बात करते हैं तो यूज क्लाइंब इनटू, ओके। कहीं पर चढ़ना किसी चीज के अंदर, जैसे को, कोई रूम जैसा है उसके अंदर जाना है, जैसे गाड़ी हो गई, रेल हो गई, बस हो गया, तो क्लाइंब इनटू का यूज कर सकते हैं। If you are talking about getting on to a surface और प्लेटफॉर्म, कोई प्लेटफॉर्म होना चाहिए या सरफेस होना चाहिए, यूज क्लाइंब ऑन टू, ओके। तो इतना पता चला, मतलब कि कोई बंद जगह नहीं होनी चाहिए, कोई गाड़ी नहीं होनी चाहिए, कोई खुली जगह होनी चाहिए, वहां आप चढ़ने की बात करें, जैसे पुल पर चढ़ना, किसी प्लेटफॉर्म पर चढ़ना, मंच पर चढ़ना, किसी सरफेस पे चढ़ना, देखिए हिंदी भी है। यदि आप किसी चीज के अंदर जाने की बात कर रहे हैं तो क्लाइंब इनटू का यूज करें। यदि आप किसी सतह या मंच पर चढ़ने के बारे में बात कर रहे हैं जो मतलब कि पूरा खुला हो, तो क्लाइंब ऑन टू का यूज करें। अब देखिए बारहवां सेंटेंस, वे पुल पर मेरे साथ आकर बैठ गए। They came and sat with me on the bridge. मैंने कहा ये सिर्फ निराधार अफवाह है कि रात में पुल पर कोई नहीं जाना चाहिए। I said, मैंने कहा, it's just a baseless rumours that कि वन शुड नॉट है ये, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म है, one shouldn't go to the bridge at night. ये सिर्फ निराधार अफवाह है, बेसलेस र्यूमर्स है, अफवाहें हैं। तो बेसलेस मतलब आधारहीन, जिसका कोई आधार ना हो, निराधार, जो बिल्कुल बकवास हो, इस प्रकार का, ठीक है। और ये एक एडजेक्टिव है बेसलेस। र्यूमर आपको पता ही अफवाह। अब देखिए चौदहवां सेंटेंस है, अचानक झंगिया को चक्कर आने लगा और उसने सुझाव दिया कि हमें पुल से नीचे उतरना चाहिए। मतलब सडनली अचानक, झंगिया स्टार्टेड फीलिंग डिजी, झंगिया को चक्कर आने लगा। एंड और ही सजेस्टेड, उसने सजेस्ट किया मतलब सुझाव दिया, डैट कि we should climb down from the bridge, हमें पुल से नीचे उतरना चाहिए। क्लाइंब डाउन भी उसी प्रकार से यूज होता है। अगर पेड़ से नीचे उतरना है तो भी क्लाइंब डाउन का यूज करेंगे, पहाड़ से नीचे उतरने के लिए भी क्लाइंब डाउन हो, होगा यूज, और अगर किसी पुल से या गाड़ी से नीचे उतरना है तो भी हम क्लाइंब डाउन का यूज कर सकते हैं। तो इतना क्लियर हुआ। अब देखिए, अब पंद्रवा है, हम जल्दी से पुल से नीचे उतरे और अपने खेतों में चले गए जहां हम सोने के लिए लेट गए। We quickly descended from the bridge and went to our fields where we lay down to sleep, जहां हम सोने के लिए लेट गए। अब देखिए इन दिस केस यहाँ पर जो ले है ये, ठीक है, ले डाउन, ये पास्ट फॉर्म है लाई की। लाई मतलब झूठ भी होता है, लेकिन यहाँ झूठ वाला नहीं है ये, ठीक है, ये लेटने वाला है, पड़ा रहने वाला है ये ले, ठीक है, सेकंड फॉर्म है ये लाई की। When use to indicate reclining और resting in a horizontal position, मतलब क्षैतिज स्थिति में लेटने या आराम करने का संकेत दिया जाता है, तब हम ले का यूज कर लेते हैं सेकंड फॉर्म का, या फर्स्ट फॉर्म का भी यूज कर सकते हैं लाई। इसका मतलब झूठ बोलना भी होता है। ये काफ़ी बड़ी वीडियो हो जाएगी, नहीं तो मैं आपको सही से समझाता। देखिए in contrast lay is a transitive verb, lay एक ट्रांजिटिव वर्ब है और ये सेकंड फॉर्म भी है लाई की, okay. And it requires a direct object. For example I lay the book on the table मतलब कि मैं किताब मेज पर रखता हूँ। यहाँ पर ले जो है वो पुट की तरह काम करता है और ये फर्स्ट फॉर्म है ले, और यहाँ पर ये ले सेकंड फॉर्म है लाई की। आप कहेंगे तो इस पे मैं एक सेपरेट video बना दूंगा ले और लाई पे। ओके, अब देखिए लास्ट सेंटेंस है, सुबह जब गडरिया और मैं उठे तो पता चला कि झंगिया हमारे साथ नहीं था। When Gadariya and I woke up in the morning, जब हम सुबह, जब गडरिया और मैं सुबह उठे, we realized, हमें पता चला या हमने रियलाइज किया डैट की Jangiya was not with us, Jangiya हमारे साथ नहीं था। अब वो पता नहीं कहाँ गया। तो दोस्तों इस video में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये video आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। तो thanks for watching, take care, bye.